हेलो फ्रेंड्स विशांग प्रोपर्टीज एंड कंस्ट्रक्शन की यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए लेकर आए हूं और जैल्वेल रोड विकाने रिस्तित एक प्रोपर्टी जिसका साइज है 15 by 60 वर्फुट यानि 15 by 60 स्क्वार फिट घर क के बार सड़क आप देख पा रहे हैं लोकेशन यह है कि उसके बाद आये चलते हैं घर में एंटर होते हैं कि अन्दर आते ही सबसे पहले आपको दिखाई देता है यह ट्राइंग रूम कम गेस्ट्रूम घर काफी पुराना बनावा है जैसा कि देखने के लग रहा है इसमें वाल माउंटेड अलमारी दिखाई दे रहे हैं आपको रूम नंबर वन के बाद में आपको लेप्ट साइड में फर्स प्लोर पर जाने के लिए सीडियां दिखाई देती है उसके बाद लेप्ट में ही आपको दिखाई देते हैं टौइलेट और बाथरूम इसके बाद घर का सेंटरल हॉल जिसमें आप देख पार हैं वाल की कंडिशन च्छत पर यह हैं वेंटिलेशन हॉल जन आपको सामने ही दिखाई देता है किचिन किचिन अनफर्णिष्ट कंडिशन में इसके बाद आज़ते हैं गर के एंड में यह पड़ा सा रूम है इसे रूम नंबर टू कह सकते हैं यह गर गो मुखी यानि बैक साइड से ज्यादा चोड़ा ही में है फ्रंट से थोड़ा संक्रा है इस रूम में आपको पिलर्स के साथ दिखाई देती है वाल मांटेड अन तो दोस्तों यह हुआ ग्राउंड फ्लोर प्लांट जिसमें आपको एक टोईलेट बात रूम किचिन और बेक साइड में एक रूम एक फ्रंट में रूम एक बड़ा हॉल और वहां से मिलती है आपको फास्ट फ्लोर पर जाने के लिए तो आएए चलते हैं ग्राउंड फ्लोर से फास्ट फ्लोर की तरप और देखते हैं फास्ट फ्लोर पर क्या है अब से वडियों पर आपको दिखाई दिखती है कोटा स्टोन फिनिश जो कि पुराने मकानों में एक नॉर्मल बात है पर फ्लोर पर आते हैं आपको दिखाएता है ओपन किच्छन ओपन किच्छन यहां भी अनफंडिश्ट कंडिशन में इसके बाद बैक साइड में आपको मिलता है यह बड़ा सा रूम यह देखे काफी बड़ा रूम है सेम नीचे की तरह यहां भी वाल मांटे डाल मारी है इसके लाव रकड़ी है कवर्ड वगर यहां रखे वह हैं कि अब हम आजाते हैं बार की तरह बार यह देखे एक खुला होल है इसे आप रामदा भी कह सकते हैं यह खुलता है बाहर ओपन स्पेस में जा मिलता है आपको अगेन एक टॉयलेट बात्रूम और एक वाल मांट है वाश पेशिन यह आसपास का नेबर हुड है और यह बाहर से आउट लूक है करके फ़र्स फ्लॉर का और यह है टॉयलेट बात्रूम उपर के देशी स्टाइल का मोड है कि अब हम चलते हैं टॉप फ्लॉर पर यानि रूफ टॉप पर तो दोस्तों इस प्रोपर्टी रिगार्डिंग आपका कोई भी सवाल हो कोई भी क्वेरी हो तो स्क्रीन पे दिये गए नंबर पर आप मुझसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं इसके लाव अगर आप अपनी वीडियो शूट, एडिट या पॉस्ट करने हैं कोई भी चाज नहीं लिया आता हम सिर्फ फाइनल डील होने के बाद एक परसेंट कमिशन पर काम करते हैं तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए प्रोपर्टी लेकर तब तक के लिए थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो धन्यवाद